ये लग रहा था कि ओवरसीज खिलाड़ी IPL की ऑक्शंस को मैनिपुलेट कर रहे हैं। भाई अब नहीं हो पाएगा ये। OverseasPlayers के साथ एक चर्चा का विषय बना हुआ था, जो कि कहा तो जा रहा था, सर्कल्स में बात तो हो रही थी, लेकिन कभी वो रिटर्न नहीं था, कोई आ, उसको एडमिट नहीं कर रहा था कि ये हो रहा है। अब एग्जैक्टली हो क्या रहा था? देखिए, एक जब बड़ी ऑक्शन होती है, mega-auction होती है, आ, तो पैसे ज़रूर ज़्यादा होते हैं खर्च करने के लिए, लेकिन खिलाड़ी भी ज़्यादा होते हैं। तो IPL के पिछले डेढ़ दशक के इतिहास ने बताया कि जब mega-auction होती है तो लोगों को पैसे थोड़े कम मिलते हैं, लेकिन जब छोटी ऑक्शन होती है तो पैसे ज़्यादा मिलते हैं। सप्लाई एंड डिमांड का गेम है कि अगर आपने सप्लाई आपके पास बहुत ज़्यादा है तो फिर डिमांड के अनुसार उसके पैसे कम हो जाते हैं, लेकिन अगर सप्लाई कम है और डिमांड ज़्यादा है और पैसे भी खर्च करने के लिए ज़्यादा है तो फिर वो इन्फ्लेटेड फिगर्स में आपको सैलरीज नज़र आती हैं, जिसके प्राइम एग्जांपल थे पिछले साल का जो स्मॉल ऑक्शन था, उसमें 20.5 करोड़ में जाते हैं पैट कमिंस, चौबीस दशमलव शायद पाँच या सात पाँच करोड़ में जाते हैं मिचेल स्टार्क। अब सवाल ये उठा था कि जसप्रीत बुमराह तो 12 करोड़ में है, मिचेल स्टार्क जो है वो 25 करोड़ में है। इज़ दैट फेयर? क्या IndianPremierLeague में इंडिया का सबसे बेहतरीन गेंदबाज है, क्या वो आधे पैसों में बिकना चाहिए? अब मिचेल स्टार्क को ज्यादा पैसे मिले हैं, ये मिचेल स्टार्क की गलती नहीं है, या पैट कमिंस को ज्यादा मिले हैं, उनकी गलती नहीं है, आ, लेकिन आ, क्या इस चीज में कहीं ऐसा कोई पेंच है जो मिस हो रहा है? आ, तो दैट द BCCI ने, जीसी ने और फ्रेंचाइजीज ने, I can tell you personally कि फ्रेंचाइजीज ने उसके अंदर दे वेड इन, क्योंकि उनको ये बात पैसे खर्चे थे पर वो बात सही नहीं लगी थी। तो उन्होंने कहा देखिए ऐसा है, हर ओवरसीज खिलाड़ी को बड़ी ऑक्शन के लिए रजिस्टर करना पड़ेगा। अगर आप रजिस्टर नहीं करते हैं, अगर आप कहेंगे इस साल मैं रजिस्टर ही नहीं कर रहा, मैं नहीं आ रहा ऑक्शन के अंदर, तो अगले साल आप आ ही नहीं सकते हैं, यू विल बी बार्ड। तो आप मिनी ऑक्शन का हिस्सा नहीं बन सकते। तो अगले दो साल आप मिनी ऑक्शन में आके ज़्यादा पैसे कमाने का जो अगर आपकी मंशा है, मंसूबा है, उस पर पानी फेर दिया गया है। mega-auction का अगर आप हिस्सा नहीं है तो आप मिनी ऑक्शन का हिस्सा भी नहीं रहेंगे। दैट्स पॉइंट वन। दूसरी जो चीज़ होती है वो ये कि आपने अपना बेस प्राइस रखा और उसके बाद आप गए ऑक्शन में। अब ऑक्शन में आपने अपना बेस प्राइस रखा डेढ़ करोड़ रुपए फॉर एग्जाम्पल, और ज़्यादा डिमांड थी नहीं, आपको बेस प्राइस पे ही उठा लिया गया। अब कई बार ऐसा हुआ है, वंस अगेन चर्चा होती है, कोई एडमिट नहीं करता है, पर सच ये है कि जब जब वो बेस प्राइस पे किसी खिलाड़ी को उठाया जाता है तो कई ऐसे खिलाड़ी होते हैं जो they pull out, I am not available. अब अगर आप अवेलेबल तब नहीं हैं, वो डेढ़ करोड़ रुपए तो रिलीज हो जाते हैं, फ्रेंचाइज के पास वापस चले जाते हैं, पर जितने सारे खिलाड़ी जो अच्छे खिलाड़ी थे वो ऑलरेडी ऑक्शन से जा चुके हैं, वो किसी ना किसी टीम का हिस्सा बन चुके हैं। तो टीम्स फील चीटेड कि अब मैं क्या करूं, पैसे तो हैं मेरे पास डेढ़ करोड़ रुपए, पर अब इसमें मुझे खिलाड़ी नहीं मिलेगा क्योंकि सारे अच्छे खिलाड़ी तो जा चुके हैं। तो वो एक कंसर्न था जो रेज किया गया और उसके लिए अब एक नया नियम आ चुका है कि अगर आपने ऐसा किया, अगर आपने बिना लेजिटिमेट रीजन, और legitimate reason is basically an injury, अगर इंजरी का कोई कंसर्न है और आप नहीं उपलब्ध हैं तो समझ में आता है, आपने अगर पुल आउट किया है विदाउट अ लेजिटिमेट रीजन तो अगले दो साल भी आप ऑक्शन से बाहर हो जाएंगे, तो IPL का आप हिस्सा नहीं बन पाएंगे, विच आई से एब्सोल्युटली थम्स अप है कि आ, आपने ये काम किया है। अब तीसरा एक और है जिसके अभी आ, वो क्रिकबज़ वगैरह पे आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं कि जब जो mini-auction का हिस्सा बना, मान लीजिए अब बड़ी ऑक्शन में रजिस्टर किया आपने, लेकिन वहाँ आपकी सेल नहीं हो पाई थी, आप mini-auction का हिस्सा बन जाते हैं। जब आप mini-auction का हिस्सा बन जाते हैं तो आपके ओवरसीज़ खिलाड़ियों के लिए एक प्राइस कैप बनाया गया है कि वो प्राइस कैप जो है वो जो मैक्सिमम प्राइस है जो रिटेंशन का विच इज़ 18 करोड़, या फिर जो इस, इस ऑक्शन में जो बड़ा ऑक्शन होगा जो उसका जो मैक्सिमम प्राइस है से 19 करोड़। 19 करोड़ में अगर कोई खिलाड़ी बिका है तो फिर जो नेक्स्ट ईयर जो mini-auction होगा उसमें कोई भी ओवरसीज खिलाड़ी 19 करोड़ से ज़्यादा में नहीं खरीदा जा सकता। That's the price cap. अब आप ये सोचेंगे वो काम कैसे करता है। एक बार ये पहले हो चुका है जिसमें जब लॉक हुई कि दो टीम्स भिड़ रही हैं, 19 करोड़ तक पहुंच गई हैं, तो अब क्या, तो दोनों को कहा गया था कि आप अपनी एक क्लोज्ड बिड आप हमें दीजिए। आपने क्लोज बिड दी, जिसने ज़्यादा दी वो बिड, आप एनवलप खोलते हैं, एक ने दिए 22 करोड़, दूसरे ने दिए 21 करोड़, खिलाड़ी 22 करोड़ वाली टीम के पास चला जाएगा, पर वो जो एक्स्ट्रा 4 करोड़ रुपए थे जो 18 करोड़ से ऊपर या 19 करोड़ से ऊपर मान लीजिए जो आपका प्राइस है, अगर वो 3 करोड़ रुपए ऊपर थे, that goes into the BCCI and IPL kitty, वो प्लेयर को नहीं दिए जाते, इवन दो वो पैसे जो हैं वो फ्रेंचाइज से लिए जाते हैं। वंस अगेन कोशिश यही की गई है कि भारतीय इन द भारतीय premier league, it's IndianPremierLeague, तो IndianPremierLeague में इंडियंस को बिल्कुल सर्वोपरि रखने का ये प्रयास किया गया है, जो कि मुझे तो पर्सनली लगता है कि बिल्कुल सही है। बात पैसों की नहीं है, पैसे तो मैं कह रहा हूं कि सौ सौ करोड़ रुपए मिलने चाहिए खिलाड़ियों को, लेकिन बात ये बिल्कुल सही नहीं है कि भारत का सर्वोच्च खिलाड़ी विराट कोहली, रोहित शर्मा, जसप्रीत बुमराह, इनको मिल रहे हो आधे पैसे और ओवरसीज खिलाड़ी जो हैं वो खा रहे हो खीर। क्यों? क्योंकि छोटी ऑक्शन का बनते हैं हिस्सा। अब ये नहीं हो पाएगा।